ओके जी, हम बात करने वाले हैं Phylum Kinorhyncha के इंटरनल फीचर्स के हवाले से। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बॉडी वॉल। तो इनकी जो लेफ्ट साइड पे आप देखें बॉडी वॉल प्रेजेंट है और यहाँ पर जो है it is consist of cuticle, epidermis and two pairs of muscles. ठीक है, तो यहाँ पर देखें जी कि बॉडी वॉल uh, की आउटर लेयर है cuticle, then we have epidermis, epidermal region होता है, and after that two pair of muscles are present. Number one is ventrolateral muscles and number two is dorsolateral muscles. यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं according to their position, in ventral region में होंगे तो वेंट्रोलेटरल, और अगर डॉर्सल रीजन में है तो डॉर्सोलेटरल मसल्स इनको कहेंगे। तो इनकी पोजीशन के एतबार से इनको नाम दिया गया है और डेफिनेटली इन मसल्स का काम यही है कि बॉडी मूवमेंट्स, ठीक है, और वो बॉडी के अंदर कोई फ्लूइड की मूवमेंट भी हो सकती है और बॉडी की मूवमेंट भी जो है उसको ये पॉसिबल बनाते हैं। ठीक है, इसी तरह से डाइजेस्टिव सिस्टम में भी इनका रोल होता है, जो डाइजेस्टिव मटेरियल है उसकी मूवमेंट में भी अपना किरदार अदा करते हैं। ठीक है, दरमियान में हम देख रहे हैं जी कि यहाँ पर गट कैविटी भी मौजूद है। ठीक है, गट कैविटी के अंदर इनका सारा डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो मौजूद होता है। ठीक है, और अगर हम बात करें इनकी सूडोसिलोम की, ये सिलोम जो इनकी कैविटी है फॉल्स कैविटी होती है, ठीक है, ट्रू कैविटी नहीं है, सूडोसिलोम है, और ये काफ़ी जो है बड़ी होती है, लार्ज होती है। ठीक है, तो ये इनकी बॉडी वॉल के कुछ डिस्टिंग्विश फीचर्स हैं। और इसी तरह से अब अगर हम बात करें फीडिंग एंड डाइजेस्टिव सिस्टम की, ठीक है, तो इनके अंदर अब राइट साइड वाली पिक्चर को हमने कंसिडर करना है और इनके अंदर जो है एक कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम मौजूद है। What does it mean कि मीन इनके पास माउथ भी है, ठीक है, कोन और स्टाइलेट के नीचे इनका माउथ होता है और माउथ के बाद जो है इनके पास एसोफेगस भी मौजूद है, ठीक है, फेरेंक्स भी माउथ के नीचे मौजूद है, then oesophagus है, स्टमक है, ठीक है, और इसी तरह से इंटेस्टाइन है, एंड इन दी एंड जो है एक्सक्रीशन के लिए एनस मौजूद है। So they have a complete package, complete digestive system इनके अंदर जो है वो मौजूद होता है। यहाँ पर राइट साइड वाली डायग्राम को अगर आप कंसिडर करते हैं, ठीक है, इसी तरह से कुछ और ऑर्गन्स की अगर बात की जाए, ठीक है, अदर ऑर्गन सिस्टम्स की इन्हीं के अंदर, ठीक है, तो they have protonephridia, इनके भी पेयर्स होते हैं। uh, यहाँ पर देखें लेफ्ट साइड वाली पिक्चर में हमने यहाँ पर, ओके वेट अ मिनट, चलें जी, <clears throat> यहाँ पर पेयर्ड नेफ्रीडिया जो है वो भी मौजूद हैं, ठीक है, और नेफ्रीडिया जो होते हैं इनका भी एक्सक्रीटरी फंक्शन होता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम की तरह, और यहाँ पर जो है ओस्मो रेगुलेशन में इनका किरदार होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये देखें, यहाँ पर प्रोटोनेफ्रीडिया मौजूद है और यहाँ पर उनका नेफ्रीडियोपोर भी जो है देखा जा सकता है। इसी तरह से ये राइट साइड पे है तो लेफ्ट साइड पे भी जो है सेम चीज़ मौजूद होती है। ठीक है, और ये इनके जो है डिफरेंट ऑर्गन्स हैं। इसी तरह से अगर नर्वस सिस्टम की हम बात करें, ठीक है, we have brain, हमारे पास इनका ब्रेन सामने नज़र आ रहा है, हमें ब्रेन मौजूद है और ब्रेन के अंदर से जो है नर्व कॉर्ड्स निकलती हैं जो कि बॉडी की कम्युनिकेशन में मदद करती हैं, और इस नर्व कॉर्ड को वेंट्रल नर्व कॉर्ड कहते हैं। वेंट्रल नर्व कॉर्ड ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि ये वेंट्रल रीजन के में से होती हुई जो है बॉडी के, यानी कि सामने वाले हिस्से में से होती हुई बॉडी के नीचे तक पेनिट्रेट करती है, ठीक है। तो ये इनका एक नर्वस सिस्टम होता है। और इसी तरह से ये जो नर्व कॉर्ड होती है जिसका हमने बात किया, वेंट्रल रीजन में से जाती है, ये क्या करती है कि <clears throat> ये जोनाइट, हमने लास्ट वीडियो में एक्सटर्नल में बात की थी, ये जोनाइट है इसके, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या कर रही होती है कि इनके अंदर जो है ना हर जोनाइट में थोड़ा सा कंसंट्रेट हो जाती है, ठीक है, गुच्छे की शक्ल इख्तियार कर लेती है, ठीक है, और वहाँ पर गैंग्लिया जो है वो बना रही होती है। और हमें पता है कि गैंग्लिया क्या होता है कि जो नर्व्स होती हैं वो कंसंट्रेट हो जाती हैं, यानी कि गुच्छे की शक्ल में जब हो जाती हैं तो हम उनको बोलते हैं जी कि ये गैंग्लिया है, प्रिमिटिव ब्रेन है। ऑलराइट जी, अगर हम इनके रिप्रोडक्टिव सिस्टम की अगर बात करते चलें, ठीक है, ये डाइएशियस होते हैं। डाइएशियस मीन के मेल एंड फीमेल जो हैं वो एक ही ऑर्गेनिज्म जो है वो दोनों का किरदार अदा कर रहा होता है, यानी कि both sexes are present on a single organism, ठीक है। तो यहाँ पर देखें हमने ये ऑर्गेनिज्म बनाया, लेफ्ट साइड वाली में देखें तो हमने यहाँ पर पेयर्ड टेस्टिस बनाए हैं, ठीक है, ये पेयर्ड टेस्टिस मौजूद हैं। और इसी तरह से चलें यही हम कंसिडर करते हैं कि वही ऑर्गेनिज्म है और इसके अंदर भी ओवरीज भी हैं, ठीक है। तो इनके गोनेड्स जो हैं ये पेयर्ड होते हैं। यहाँ पर मैंने एक सिंगल ओवरी दिखाई है, इसी तरह से लेफ्ट साइड पे भी इसी तरह की ओवरी होती है, ठीक है। तो इसी के अंदर ओवरी भी मौजूद है और इसी के अंदर जो है आ, हम कह सकते हैं कि यहाँ पर चलें हम उनको कंसंट्रेट होते हैं जी टेस्टिस, ठीक है। तो टेस्टिस भी पेयर्ड फॉर्म में होते हैं, ओवरीज भी पेयर्ड फॉर्म में होती हैं और सिंगल ऑर्गेनिज्म के अंदर ये मौजूद होते हैं, ठीक है। और मज़ीद अगर इसी के हवाले से बात की जाए तो ये जो हैं इनके अंदर कॉपुलेशन होती है, ठीक है। और आफ्टर that के जो यंग होता है, इनका यंग वन होता है वो हैच कर जाता है इनटू लार्वी, ठीक है। लार्वी में हैच करने के बाद जो है वो क्या होता है कि मोल्ट करता है लार्वी इनका और ग्रो करता है, ठीक है। और उसके बाद वो अडल्ट मॉर्फोलॉजी को अटेन कर लेता है, यानी कि इस फॉर्म में लार्वी आ जाता है और इनके अडल्ट जो हैं वो क्या करते हैं, उनके अंदर जो है मज़ीद फिर मोल्टिंग नहीं होती। तो ये इनके डिस्टिंग्विश फीचर्स हैं, ठीक है। और अगर हम इन डायग्राम्स को कंसिडर करते हैं एंड we know कि इनके पार्ट्स कौन से हैं, तो हम जो है इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं each and every aspect of the diagram, ठीक है। हमें पता चल सकता है जी कि कौन कौन सी चीज़ है, क्या क्या उसका फंक्शन है। So we can elaborate about phylum Kinorhyncha. Thank you so much for watching my video. और अगर अच्छी लगी है आपको तो अप्रिसिएशन के लिए लाइक भी कर दीजिएगा और इसको सब्सक्राइब भी कीजिए, मेरे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में ज्वाइन करेंगे आपको। शुक्रिया।